सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इंडिया के नंबर 1 गेमिंग प्लेटफॉर्म रेडियाना के बारे में, जो साल 2010 से बने हुए हैं। यहाँ आपको बेस्ट एक्सपीरियंस मिलता है 160 प्लस गेम्स और 15 प्लस साइट्स का। 100 प्लस ब्रांच इनके इंडिया में है, जहाँ आपको 24/7 का विड्रॉल मिलता है। और नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक और व्हाट्सएप नंबर भी है। और अभी कॉन्टैक्ट करने पर रेडियाना फ्री में काफी सारा बोनस देंगे, तो अभी ज्वाइन कर लो रेडियाना।
दोस्तों IPL 2022 में आज का मैच लखनऊ सुपर जायंट और पंजाब किंग्स के बीच खेला गया था और इस मैच के खत्म होने के बाद IPL 2022 के पॉइंट टेबल में जबरदस्त बदलाव देखने को मिला है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको IPL 2022 का नया पॉइंट टेबल बताएंगे और हम आपको ये भी बताएंगे कि किस टीम को प्ले ऑफ में जाने के लिए कितना मैच जीतना पड़ेगा और साथ ही साथ पर्पल कैप और ऑरेंज कैप किस प्लेयर के पास मौजूद है। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और वीडियो के नीचे से रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको बता दें कि IPL 2022 में आज का मैच लखनऊ सुपर जायंट्स और पंजाब किंग्स के बीच खेला गया था और इस मैच में लखनऊ सुपर जायंट की टीम ने पंजाब किंग्स को हरा दिया और इस जीत के बाद IPL 2022 के पॉइंट टेबल का समीकरण पूरी तरीके से बदल चुका है। तो पॉइंट टेबल में 10वें पोजीशन पर है 5 बार की चैंपियन और रोहित शर्मा की कप्तानी वाली यानी कि मुंबई इंडियंस की टीम। और मुंबई की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 8 मैच खेले हैं और 8 मैचों में मुंबई इंडियंस की टीम हार गई। तो इस वजह से टोटल 8 में से 8 मैच हार करके 0 अंकों के साथ मुंबई की टीम पॉइंट टेबल में सबसे नीचे है और इस टीम का नेट रन रेट -1.000 है और मुंबई इंडियंस की टीम प्ले ऑफ के दौर से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। इसके बाद पॉइंट टेबल में 9वें पोजीशन पर है डिफेंडिंग चैंपियन यानी कि चेन्नई सुपर किंग्स की टीम और चेन्नई की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 8 मैच खेले हैं, जहां पर 2 मैचों में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम जीत गई और 6 मैचों में चेन्नई की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 8 में से 2 मैच जीत करके 4 अंकों के साथ Chennai Super Kings point table में 9वें पोजीशन पर है और इस टीम का नेट रन रेट -0.538 है। और यहां पर से चेन्नई सुपर किंग्स को प्ले ऑफ में जाने के लिए बाकी बचे 6 में से 6 मैच जीतने पड़ेंगे, यानी कि सभी मैच चेन्नई को जीतना पड़ेगा। तो आपके हिसाब से चेन्नई की टीम इस साल प्ले ऑफ में जा पाएगी या नहीं, कमेंट में जरूर बताएं। इसके बाद पॉइंट टेबल में 8वें पोजीशन पर है श्रेयस अय्यर की कप्तानी वाली यानी कि कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम और कोलकाता की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 9 मैच खेले हैं, जहां पर 3 मैचों में कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम जीत गई और 6 मैचों में कोलकाता की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 9 में से 3 मैच जीत करके 6 अंकों के साथ Kolkata Knight Riders point table में 8वें पोजीशन पर है और इस टीम का नेट रन रेट -0.006 है और यहां पर से केकेआर की टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए बाकी बचे 5 में से पांचों मैच जीतना पड़ेगा। तो आपके हिसाब से कोलकाता की टीम प्लेऑफ में जा पाएगी या नहीं, कमेंट में जोड़ बताएं।
इसके बाद पॉइंट टेबल में 7वें पोजीशन पर है आज के मैच की हारने वाली टीम यानी कि पंजाब किंग्स की टीम। और पंजाब किंग्स की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 9 मैच खेले हैं, जहां पर 4 मैचों में पंजाब किंग्स की टीम जीत गई और 5 मैचों में पंजाब की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 9 में से 4 मैच जीत करके 8 अंकों के साथ पंजाब किंग्स पॉइंट टेबल में 7वें पोजीशन पर है और इस टीम का नेट रन रेट -0.419 है और यहां पर से पंजाब किंग्स की टीम को प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए बाकी बचे 5 में से कम से कम 4 मैच जीतना पड़ेगा। तो आपके हिसाब से इस साल पंजाब किंग्स की टीम प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर पाएगी या नहीं, कमेंट में जोड़ बताएं। इसके बाद पॉइंट टेबल में 6वें पोजीशन पर है ऋषभ पंत की कप्तानी वाली यानी कि दिल्ली कैपिटल्स की टीम और दिल्ली की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 8 मैच खेले हैं, जहां पर 4 मैचों में दिल्ली कैपिटल्स की टीम जीत गई और 4 मैचों में दिल्ली कैपिटल्स की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 8 में से 4 मैच जीत करके 8 अंकों के साथ दिल्ली कैपिटल्स पॉइंट टेबल में 6वें पोजीशन पर है और इस टीम का नेट रन रेट +0.695 है और यहां पर से दिल्ली कैपिटल्स की टीम को प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए बाकी बचे 6 में से कम से कम 4 मैच जीतना पड़ेगा। तो आपके हिसाब से दिल्ली की टीम इस साल प्लेऑफ में जा पाएगी या नहीं, कमेंट में जोड़ बताएं। इसके बाद पॉइंट टेबल में 5वें पोजीशन पर है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम और आरसीबी की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 9 मैच खेले हैं, जहां पर 5 मैचों में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम जीत गई और 4 मैचों में आरसीबी टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 9 में से 5 मैच जीत करके 10 अंकों के साथ Royal Challengers Bangalore point table में 5वें पोजीशन पर है और इस टीम का नेट रन रेट -0.572 है और यहां पर से आरसीबी टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए बाकी बचे 5 में से कम से कम 3 मैच जीतना पड़ेगा और ये टीम अपना अगला मैच गुजरात के खिलाफ खेलेगी। तो आपके हिसाब से आरसीबी टीम इस साल प्लेऑफ में जा पाएगी या नहीं, कमेंट में जोड़ बताएं। इसके बाद पॉइंट टेबल में चौथे पोजीशन पर है केन विलियमसन की कप्तानी वाली यानी कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम और एसआरएच की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 8 मैच खेले हैं, जहां पर 5 मैचों में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम जीत गई और 3 मैचों में हैदराबाद की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 8 में से 5 मैच जीत करके 10 अंकों के साथ
सनराइजर्स हैदराबाद पॉइंट टेबल में चौथे पोजीशन पर है और इस टीम का नेट रन रेट +0.600 है। और यहां पर से SRH की टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए बाकी बचे 6 में से कम से कम 3 मैच जीतना पड़ेगा। तो आपके हिसाब से हैदराबाद की टीम प्लेऑफ में जा पाएगी नहीं, कमेंट में जरूर बताएं। इसके बाद पॉइंट टेबल में तीसरे पोजीशन पर है आज के मैच की विनर और KL Rahul की कप्तानी वाली यानी कि लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम। और लखनऊ की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 9 मैच खेले हैं, जहां पर 6 मैचों में लखनऊ की टीम जीत गई और 3 मैचों में लखनऊ सुपर जायंट्स को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 9 में से 6 मैच जीत करके 12 अंकों के साथ लखनऊ पॉइंट टेबल में तीसरे पोजीशन पर है और इस टीम का नेट रन रेट +0.400 है। और यहां पर से लखनऊ की टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए बाकी बचे 5 में से सिर्फ 2 मैच जीतने जरूरी है। तो आपके हिसाब से लखनऊ सुपर जायंट प्लेऑफ में जा पाएगा नहीं, कमेंट में जोड़ बताएं।
इसके बाद पॉइंट टेबल में सेकेंड पोजीशन पर है IPL इतिहास की पहली चैंपियन और संजू सैमसन की कप्तानी वाली यानी कि राजस्थान रॉयल्स की टीम। और राजस्थान रॉयल्स की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 8 मैच खेले हैं, जहां पर 6 मैचों में राजस्थान रॉयल्स की टीम जीत गई और 2 मैचों में राजस्थान की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 8 में से 6 मैच जीत करके 12 अंकों के साथ राजस्थान रॉयल्स पॉइंट टेबल में सेकेंड पोजीशन पर है और इस टीम का नेट रन रेट +0.561 है। और यहां पर से राजस्थान की टीम को प्ले ऑफ में जाने के लिए बाकी बचे 6 में से कम से कम 2 मैच जीतना पड़ेगा, तो ये टीम आसानी से प्ले ऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। और इसके बाद पॉइंट टेबल टॉपर के बारे में बात करें तो यहाँ पर है हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली यानी कि गुजरात टाइटंस की टीम। और गुजरात की टीम ने इस सीजन में अभी तक टोटल 8 मैच खेले हैं, जहां पर 7 मैचों में गुजरात टाइटंस की टीम जीत गई और एक मैच में गुजरात की टीम को हार का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से टोटल 8 में से 7 मैच जीत करके 14 अंकों के साथ गुजरात पॉइंट टेबल में टॉप पर है और इस टीम का नेट रन रेट +0.371 है। और यहां पर से गुजरात टाइटंस की टीम को प्ले ऑफ में जाने के लिए बाकी बचे 6 में से सिर्फ एक मैच जीतना जरूरी है, तो ये टीम 99% चांस है कि आसानी से प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। तो आपके हिसाब से इस साल कौन कौन सी 4 टीमें प्लेऑफ में जाएगी, चारों टीमों का नाम कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसके बाद purple cap, orange cap, boundary king, sixer king के बारे में बात करें तो ऑरेंज कैप जॉस बटलर के पास है, जो कि 8 मैचों में 499 रन बना चुके हैं। सेकेंड पोजीशन पर है KL Rahul, जो कि 9 मैचों में 368 से अधिक रन बना चुके हैं। वहीं थर्ड पोजीशन पर है हार्दिक पांड्या, जो कि 7 मैचों में 305 रन बना चुके हैं। इसके बाद पर्पल कैप युजवेंद्र चहल के पास है, जो कि 8 मैचों में 18 विकेट ले चुके हैं। सेकेंड पोजीशन पर है कुलदीप यादव, जो कि 8 मैच में 17 विकेट ले चुके हैं। वहीं थर्ड पोजीशन पर है टी नटराजन, जो कि 8 मैचों में 15 विकेट ले चुके हैं। इसके बाद सिक्सर किंग है जॉस बटलर, जो कि 8 मैचों में सबसे अधिक 32 छक्के मार चुके हैं। वहीं सबसे अधिक चौका जॉस बटलर ने लगाया है, जहां पर बटलर ने 8 मैचों में 42 चौके मारे हैं। तो यही था IPL 2022 में आज का नया पॉइंट टेबल। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।